ओम नमः शिवाय। सभी भक्तों को जय श्री राम। यदि आप Hanuman Ji की भक्ति करते हैं तो आपके अंदर आठ गुण अवश्य आएंगे। ध्यान, जी हाँ, यदि आप Hanuman Ji की भक्ति करते हैं तो आपके अंदर आठ गुण अवश्य आएंगे। वो आठ गुण कौन से होते हैं और हनुमान की भक्ति करने वाले भक्त पर ये गुण अवश्य दर्शते हैं। और विशेषकर जब Hanuman Ji की अनुकंपा आप पर होती है तो इन गुणों की बढ़ोतरी आपके अंदर होना स्वाभाविक है। वे आठ गुण कौन से होते हैं तो आइए जानते हैं। पहला गुण होता है किसी भी कार्य को सीखने की लगन रहना। जी हाँ, जब आप Hanuman Ji की सेवा करते हैं, Hanuman Ji प्रसन्न आपसे होते हैं, तो उनकी अनुकंपा से आपके अंदर ये गुण अवश्य आता है कि आप जिस भी कार्य को सीखना चाहते हैं उसमें तत्परता से उसे सीख जाते हैं और उसमें आप कुशल होने की पूरी पूरी संभावना बनी रहती है। जिस भी चीज को आप एक बार देख लेते हैं, जिस भी चीज को आप एक बार अच्छे ध्यान से आप किसी चीज को देख लेंगे तो बस वो आपकी समझ में आ जाती है कि हाँ, ये कार्य ऐसा नहीं ऐसा होगा। तो ये Hanuman Ji का भक्ति का पहला गुण होता है। दूसरा गुण होता है हर कार्य में निपुणता। जी हाँ, दूसरा कार्य होता है हर कार्य में निपुणता। ऐसा व्यक्ति जिस पर Hanuman Ji की अनुकंपा होती है तो दूसरा गुण होता है कि वह जिस भी कार्य को करता है उसे वह निपुण कर लेता है, उसमें कार्य में वह दक्षता प्राप्त कर लेता है, जिसमें वो मन लगाकर चाहता है कि मैं इसे प्राप्त करना है या मुझे ये चीज सीखना है या ये चीज मुझे जानना है, तो यदि तत्परता से वह उस कार्य को करता है, मन से लगाकर उसको कार्य करता है, तो वह उसे अवश्य प्राप्त कर लेता है। क्योंकि Hanuman Ji ने जब तत्परता से लंका में जाने का निश्चय किया और समुद्र के ऊपर पुल बांधने का निश्चय किया तो उन्होंने उस कार्य को सफल कर दिखाया, जो कि केवल केवल Hanuman Ji ने कर दिखाए। बाकी किसी भी वानर में ये सामर्थ्य नहीं थी कि वो लंका में जा सके या फिर पुल निर्माण में इतना बड़ा सहयोग दे सके। तो ये कार्य सिर्फ Hanuman Ji ने किया। तो इसी तरह उनके भक्त पर ये गुण अवश्य आ जाता है कि वो जिस भी कार्य को चाहते हैं उसे तत्परता के साथ कर बैठते हैं। और तीसरा गुण आता है योजनागत तरीके से कार्य करना। तीसरा नंबर पर आता है योजनाबद्ध तरीके से कार्य करना। Hanuman Ji को जो भी कार्य किया जाता था उसे वे योजनाबद्ध तरीके से किया करते थे कि किस तरीके से ये कार्य होगा, किस तरीके से मुझे करना चाहिए, किधर से मुझे जाना चाहिए, किस तरफ नहीं जाना चाहिए। तो Hanuman Ji के भक्त में ये गुण आ जाता है कि वो जिस भी कार्य को करते हैं योजनाबद्ध तरीके से करते हैं, तरीके से करते हैं कि किस प्रकार ये कार्य ठीक रहेगा, किस प्रकार इस कार्य को करना चाहिए, क्या इस कार्य को करने का सही तरीका है। तो ये गुण Hanuman Ji के भक्त में अनायास आ जाता है। और चौथा गुण होता है प्रतिनिधित्व कुशलता। अभी प्रतिनिधित्वता कुशलता क्या होती है? ये होती है कि आपको यदि 10 या 20 व्यक्ति या 50 व्यक्ति का आपको प्रतिनिधित्व आपको दे दिया गया हो या आपको बता दिया गया हो कि आपको इतने व्यक्तियों को हैंडल करना है, इन कार्यों को आपको इनसे कराना है। मान लिया कोई शादी का कार्य है, कोई किसी तरह का भी कोई कार्य है, प्रोग्राम है और आपको उसकी जिम्मेदारी सौंप दी गई, तो आप उसका अच्छी तरीके से वहां पर पालन कर पाते हैं, अच्छी तरीके से सबसे कार्य करा पाते हैं, नीतिबद्ध तरीके से उनका सभी कार्य को आप निपटा बैठते हैं। तो ये जो कार्य होता है ये भी गुण श्री Hanuman Ji की अनुकंपा से हनुमान के भक्त पर आ जाता है। आपने देखा होगा Hanuman Ji को जब कार्य सौंपा जाता था तो Hanuman Ji सभी वानरों को अपने तरीके से अपनी अपने सानिध्य में लेकर सब कार्य में अच्छी प्रकार से किया करते थे। तो और पांचवा गुण आता है, पांचवा गुण होता है ऐसे भक्त में अद्भुत साहस आ जाता है। Hanuman Ji के जो भक्त होते हैं, Hanuman Ji की यदि उनके ऊपर अनुकंपा है तो पांचवा गुण उनमें आता है कि उनमें अद्भुत साहस आ जाता है, उनमें एक अलग ही प्रकार की ताकत उन्हें अपने अंदर महसूस देती है, उन्हें अलग ही प्रकार का एक अपने अंदर बल महसूस देता है। वो जिस कार्य को ठान लेते हैं कि मैं इस कार्य को कर दूंगा तो उसको वो कर बैठते हैं, जो कि आम व्यक्ति नहीं कर पाते। एक अलग ही प्रकार का बल, आत्मबल उन्हें प्राप्त होता है। Hanuman Ji की भक्ति का ये विशेष गुण होता है। और छठा गुण होता है चिंता मुक्त रहना। छठा गुण होता है चिंता मुक्त रहना। ऐसा व्यक्ति जिस पर Hanuman Ji की अनुकंपा है, Hanuman Ji का परम भक्त है, वह अपनी सभी चिंताओं को Hanuman Ji के चरणों में समर्पित कर देता है और खुद को चिंता मुक्त रखता है। खुद को वह ये समझता है कि मुझे किसी प्रकार की कोई चिंता नहीं। प्रत्यक्ष आपने देखा भी होगा कि Bageshwar Dham, उन्होंने अपनी सारी चिंता, जो भी समस्या उनके पास आई, उन्होंने सब कुछ Hanuman Ji के चरणों में समर्पित कर दिया और खुद अपने ऊपर कोई भार नहीं लिया। जो हो रहा है होने दो, जो कुछ भी हो रहा है सब ईश्वर जाने, जो कुछ भी हो रहा है प्रभु श्री रामचंद्र या Hanuman Ji जाने। तो वह Hanuman Ji का भक्त, जिसको Hanuman Ji की विशेष अनुकंपा होती है, वह चिंता मुक्त रहता है। और दूसरी बात, सातवां जो गुण आता है वह आता है क्रोध न करना। ऐसा व्यक्ति ज्यादातर किसी पर क्रोध नहीं करता। ध्यान रखना, जो Hanuman Ji का सच्चा भक्त होता है और Hanuman Ji की उसके ऊपर अनुकंपा होती है तो वह किसी के ऊपर क्रोध नहीं करता। भले ही चाहे दूसरे व्यक्ति उसके लिए बुरा करे या कुछ भी करे, वह फिर भी शांत होकर सहन कर जाता है। वह सब कुछ प्रभु के ऊपर छोड़ देता है कि प्रभु आप जाने, आपका कार्य है। और यदि गलती से ऐसा व्यक्ति क्रोधित हो जाए तो वह व्यक्ति जब भी क्रोधित होता है तो उसके दिल से निकला गया शराब ऐसा तीर की तरह कार्य करता है कि दूसरे का सर्वनाश कर देता है। तो Hanuman Ji के जो सच्चे भक्त होते हैं उनको क्रोध आता नहीं है, और यदि दूसरा ज्यादा ही परेशान करे तो क्रोध यदि दिला ही दे तो समझो उसका सर्वनाश हो जाता है। और आठवां जो गुण होता है वो ये होता है, आठवां गुण होता है कि Hanuman Ji के ऐसे भक्त में शत्रु और मित्र में परखने की ताकत होती है।
ऐसा Hanuman Ji का भक्त जिस पर Hanuman Ji की विशेष अनुकंपा होती है, तो उसमें आठवां गुण होता है कि वह शत्रु और मित्र को परख लेता है कि कौन मेरा शत्रु है, कौन मेरा मित्र है। Hanuman Ji के अंदर यह ताकत थी कि वो जब भी किसी राक्षस को या किसी व्यक्ति को देखते थे, वो समझ जाते थे कि ये मेरा हितैषी है या नहीं है। तो वो गुण Hanuman Ji के भक्त में अवश्य आ जाता है। वो समझ जाते हैं कि वास्तव में ये मेरा मित्र है या नहीं है, ये किस तरह की बातें कर रहा है, ये सच कह रहा है या नहीं कह रहा है, ये व्यक्ति छल कपट कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो Hanuman Ji का भक्त इस बात को अच्छी प्रकार से जान लेता है। तो ये Hanuman Ji के आठ गुण थे जो कि Hanuman Ji के भक्त में अनायास ही आ जाते हैं। आशा करता हूं आपको ये आठों गुण सुनकर आपको अच्छा लगा होगा और यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सभी भक्तों को जय श्री राम।